आप लोग भी मेरी तरह कंफ्यूज हो क्या कि आपको बजाज की एन एस वन सिक्सटी लेनी चाहिए या बजाज की एन एस दो सौ लेनी चाहिए? और आप हो एक एन एस लवर पर कंफ्यूज हो थोड़े से कि आप लोगों को कौन सी लेनी चाहिए, कौन सी लेनी चाहिए। सारे मतलब माइंड में इतने सारे क्वेश्चन चल रहे हैं कि पूछो मत भैया।
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, you know me.
किन लोगों के लिए एन एस वन सिक्सटी बनी है और किन लोगों के लिए अपनी एन एस दो सौ बनी है, उन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे आज इस वीडियो में। उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, अगर किसी को भी ये गाड़ी चाहिए, बजाज की कोई सी भी गाड़ी चाहिए, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है शोरूम का, कॉन्टैक्ट नंबर है, आप कॉन्टैक्ट डिटेल में जाके आप उनसे बात वगैरह करके पसंदीदा गाड़ी जो है वो अपनी ग्रैब कर सकते हैं। और सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा चेंजेस की, कि चेंजेस क्या है, उसके बाद सिमिलरिटीज़ पे आएंगे, क्योंकि सिमिलरिटीज़ तो ऑलमोस्ट सब लोगों को पता होंगी, तो मैं चेंजेस की तरफ थोड़ा हाईलाइट करना चाहता हूँ। अगर हम कभी भी गाड़ी लेते हैं ना, तो हमारी पहली प्रेफरेंस रहती है कि प्राइस, कि वो गाड़ी जो भी है, लुक्स वगैरह तो देख लेंगे कि वो गाड़ी हमारे बजट में है या नहीं है। बजट की बात करूं तो आप एक लाख बहत्तर हज़ार रुपये, मतलब one lakh seventy two thousand रुपये दे के आप इस गाड़ी को ग्रैब कर सकते हो। मैं ऑन रोड बता रहा हूँ, एक्स शोरूम नहीं बता रहा। और अगर मैं इस वाली गाड़ी की बात करूँ, मतलब एन एस दो सौ की बात करूँ, तो one lakh eighty four thousand की आपको ये ऑन रोड दिल्ली में देखने के लिए मिल जाएगी, या गाजियाबाद या एन सी आर में अपना एक दो हज़ार रुपये ऊपर नीचे हो सकता है। वो चीज़ आप लोग अपने नियरेस्ट शोरूम में जाके पता कर लेना। तो प्राइस का अगर मैं बात करूं तो कहीं ना कहीं बारह से पंद्रह हज़ार रुपये का डिफरेंस है दोनों ही गाड़ियों में। उसके बाद क्या क्या चेंजेस देखने के लिए मिलेंगे वो वीडियो के एंड में बताता रहूँगा। पहला चेंजेस तो आपको ये रहा कि आपको पंद्रह हज़ार रुपये का मोटा डिफरेंस देखने के लिए मिलेगा। कुछ लोगों को इफेक्ट कर भी सकता है और कुछ लोगों को इफेक्ट नहीं भी कर सकता, वो चीज़ आप लोगों के ऊपर है। दूसरी चीज़ कि अगर आप एक लाख बहत्तर हज़ार रुपये दे रहे हो और एक लाख चौरासी हज़ार रुपये दे रहे हो, जो बारह हज़ार रुपये का डिफरेंस है, उसमें आपको इंजन कितने सीसी का मिल रहा है। एक सौ साठ सीसी का यहाँ पे आपको ऑयल कूल्ड इंजन देखने के लिए मिलेगा, जो कि लिक्विड कूल्ड बिल्कुल नहीं रहेगा, सिर्फ अपना रहेगा ऑयल कूल्ड। बीएचपी की बात करूँ तो 17.2 की बीएचपी मिलेगी और एनएम की बात करूँ तो 14.6 का आपको यहाँ पे एनएम देखने के लिए मिलेगा। मतलब कहीं ना कहीं अगर मैक्सिमम पावर की बात करूँ तो 17 की बीएचपी है और एनएम जो है वो अपना 14 के आसपास रहने वाला है। और इसकी बात करूँ जो भाई अपनी लेजेंडरी बारह सालों से चलती आ रही है एन एस दो सौ, इसका तो ऑलमोस्ट सब लोगों को पता है कि 200 सीसी का लिक्विड कूल्ड इंजन है, बी एस सेवन कह लो या B S six phase two वाला कह लो, एथनॉल ट्वेंटी दोनों ही गाड़ियाँ हैं। इंजन की बात करूं, मैंने बता दिया 200 सीसी का इंजन है। बीएचपी की बात करूं तो 24 की बीएचपी मिल जाएगी और एनएम की बात करूं तो मैक्सिमम इसकी जो पावर है वो 18 एनएम का अप्रॉक्स आपको पावर जो है जनरेट करके देती है। तो पावर वगैरह में अगर आपको एकदम थ्रिल एंड फन चाहिए ना, तो वो आपको इसमें मिलेगा एन एस दो सौ में, क्योंकि पहले एन एस वन सिक्सटी नहीं आया करती थी, तो अब आ गई है। अब थोड़ा सा कंपेयर करते हैं तो पावर आप में एन एस वन सिक्सटी में थोड़ी सी इसके मुकाबले कम मिलती है। वो कितनी कम मिलती है वो भी मैं बताता हूँ आप लोगों को। तीसरी चीज़ जो मेजर हाईलाइट वाली तो नहीं है, पर मैं बता देता हूँ, छोटा सा डिफरेंस है तो उस चीज़ से भी आप लोगों को क्लैरिफाई हो जाएगा। मैंने की ऑन करी, इसके जो डी आर एल्स हैं वो ऑन नहीं हुए हैं। आप सोच रहे हो कि इसके डी आर एल्स ख़राब है क्या? ऐसा कुछ नहीं है भाई। जब तक आप इसका किल स्विच ऑन करके इसका सेल्फ स्टार्ट नहीं करोगे, मतलब गाड़ी जब तक ऑन नहीं होगी तब तक जो इसके डी आर एल्स हैं वो ऑन नहीं होंगे। इसमें आपको एक ऑप्शन और मिल जाता है, आप डी आर एल को ऑन एंड ऑफ भी कर सकते हो। अब मैंने देखो किल स्विच ऑफ करा, गाड़ी की जो अपने डी आर एल्स हैं वो ऑफ हो गए। अब इसकी मैं बात करूँ एन एस दो सौ की, तो इसमें एक सिंगल एक आपको बस अपनी की ऑन करनी है, आपके जो डी आर एल्स हैं वो ऑन हो जाएंगे। इसमें आपको कोई भी शिद्दत नहीं करनी है। ये देखो, इसमें आपको डी आर एल्स को ऑन एंड ऑफ करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। और अगर मैं थोड़ा सा स्टार्ट कर देता हूँ गाड़ी, ये देखो, तो ऑन करने के बाद आपको इस गाड़ी के अंदर ऑप्शन मिलेगा अपने डीआरएल को ऑन एंड ऑफ करने का। मैं तो चाहता हूँ भाई ये ऑन रहे हमेशा, क्योंकि जो अब जो आने वाली यूथ है या अब जो आने वाला मतलब अपना ईयर है उसके अंदर अब तो हम जो एनएस को देखेंगे वो इसी लुक्स में देखेंगे, तो हमें आदत डालनी पड़ेगी इसके डीआरएल्स की। कभी भी ऐसे डीआरएल्स की आपको दिख जाए गाड़ी रोड पर चलते हो रात के समय, तो समझ जाना वो एनएस है, या तो वो एन एस वन ट्वेंटी फाइव है, एन एस वन सिक्सटी है, या वो एन एस दो सौ है। ये रही चेंजेस की बात। एक मेजर चेंजेस और आएगा गाड़ी को लेके कि आपको पता है कि B H P, B H P power वगैरह में सब चीज़ अलग है, प्राइस में भी थोड़ा बहुत डिफरेंस है, समझ आता है। क्योंकि जो लोग ना थोड़ा सा टॉप स्पीड अचीव करना चाहते हैं ना, ये जो लोग हार्ड एंड फास्ट चलाते हैं, उन लोगों के लिए बनी है सिर्फ और सिर्फ एन एस दो सौ। आप सोचो मैं हार्ड एंड फास्ट चलाऊँ, हमेशा नब्बे से सौ से प्लस चलने वाले अगर आप बंदे हो, हमेशा मोस्टली टाइम आप हाईवेज पे रहते हो, तो उस कंडीशन में आप एन एस की तरफ जा सकते हो, एन एस दो सौ की तरफ सॉरी, क्योंकि इसके अंदर आपको मिल जाता है सिक्स स्पीड का गियर बॉक्स, जिसकी वजह से आपको क्या होता है ना, आपकी टॉप स्पीड तो अच्छी होती ही होती है, क्योंकि नेकेड में अगर 200 सीसी में देखें तो सबसे बढ़िया टॉप स्पीड इसी की ही है, 158 या 155 इजीली चली जाती है आराम से, अगर थोड़ी बहुत विंड ब्लास्ट नहीं है तो। तो टॉप स्पीड आपको उसके अंदर अच्छी देखने के लिए मिलेगी। और अगर जो हाई स्पीड पे कॉन्फिडेंस है ना, वो आपको एन एस दो सौ में ज़्यादा आने वाला है। उसका एक रीज़न है, क्योंकि अगर हम कम गियर में गाड़ी को ज़्यादा रौंदते हैं ना, तो इंजन पे भी प्रॉब्लम होती है, वो आपको इसमें नहीं होने वाला। इसके अंदर आपको छः गियर मिलेंगे। इसके अंदर मैं बता दूं आपको टॉप स्पीड तो कम मिलेगी मिलेगी, इसके अंदर आपको साथ साथ मिलेंगे पाँच गियर। तो पाँच गियर होने का भाई घाटा तो है, टॉप स्पीड तो डाउन होगी होगी। अगर आप हाई स्पीड पे चले ही जा रहे हो, 120 30 रौंदे जा रहे हो, रौंदे जा रहे हो, तो इंजन भी बहुत ज़्यादा हार्श हो जाता है, और हार्श होने के साथ साथ ना गाड़ी के अंदर वाइब्रेशन जनरेट होनी शुरू हो जाती है। तो आप सोचो मैं प्लस गियर में चलने की सोचूं या हाई स्पीड पे थोड़ा सा नॉर्मल आरपीएम पे चल पाऊँ, तो वो आप एन एस वन सिक्सटी के साथ तो बिल्कुल भी नहीं कर सकते हो। इन चीज़ों को अपने माइंड में क्लियर वॉश करके रख लेना। ये रही जो मेजर चेंजेस है जो आप लोगों को इफेक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा जो चेंजेस है ना, जस्ट लाइक एक बहुत छोटा सा चेंज है, यहाँ पे एन एस वन सिक्सटी लिखा है, वहाँ पे एन एस दो सौ लिखा है, सिर्फ लुक्स और डिज़ाइन की अगर मैं बात करूँ तो बस यहाँ पे एन एस वन सिक्सटी लिखा है, वहाँ पे एन एस दो सौ। इस वजह से आप क्लेरिफाई कर पाओगे ऑन रोड चलते हुए कि एन एस वन सिक्सटी जा रही है या एन एस दो सौ जा रही है। अदरवाइज आप किसी भी चीज़ से लुक्स वगैरह, डिज़ाइन वगैरह, हेडलाइट्स वगैरह, आप किसी चीज़ से जस्टिफाई नहीं कर पाओगे कि इस गाड़ी के अंदर और इस गाड़ी के अंदर क्या डिफरेंसेस हैं। वो जो मैं बता रहा हूँ तो थोड़ा पता भी चल जाए। अगर आप एक फैमिलियर, मतलब हमेशा फैमिली के पर्पज़ से चलते हो या फैमिली के साथ चलना चाहते हो, तो भी उस कंडीशन में आपको यहाँ पे ना एक देखो सारी गार्ड के साथ साथ वो पैर रखने वाली जो चीज़ें होती है ना, ये भी आपको देखने के लिए मिलेंगे, जस्ट लाइक आपको बी रोल में दिख रहा होगा। पर इसके अंदर ऐसा नहीं होता, क्योंकि एक नेकेड स्पोर्ट्स बाइक तो ये है ही है शुरू से, साथ ही साथ ना एक ये थोड़ी सी कह सकते हो कि लॉन्डो के लिए थोड़ी सी ज़्यादा इमोशन रखती है। फैमिली के पर्पज़ पे भी है, पर लोग जो है ना वो इमोशन से ज़्यादा जुड़े हैं, एक परफॉर्मेंस ओरिएंटेड बाइक है। तो यहाँ पे आपको सारी गार्ड जैसा जैसे पैर वगैरह रखने की मम्मी पापा को जो जगह मिल जाती है, वो इसके अंदर आपको नहीं मिलती है। तो ये चीज़ देख लेना। वैसे इतनी कोई इफेक्ट करने वाली चीज़ नहीं है, आप आउट ऑफ मार्केट भी इसको आठ सौ हज़ार रुपये में लगवा सकते हो, ठीक है ना। अब मैं एक चीज़ और क्लियर भी कर देता हूँ कि किन लोगों को देखो एन एस दो सौ लेनी चाहिए और किन लोगों को एन एस वन सिक्सटी लेनी चाहिए, उसके बाद मैं सिमिलैरिटीज़ बता दूंगा। एन एस वन सिक्सटी उन लोगों को लेनी चाहिए मेरे हिसाब से जो अपने जॉब के पर्पज़ से गाड़ी देख रहे हैं, या एक कॉलेज गोइंग स्टूडेंट है ना जिनको चाहिए कि भाई मेरे को माइलेज बहुत अच्छी मिल जाए, कि मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि गाड़ी 200 सीसी की है या 150 सीसी की, मतलब 160 सीसी की, मुझे उस चीज़ से नहीं फ़र्क पड़ता, मुझे तो बस एन एस चाहिए। और एन एस के साथ साथ मेरे को अपनी जॉब भी देखनी है, मैं कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हूँ तो मुझे कॉलेज से आने जाने वगैरह के लिए अपनी पॉकेट मनी पे भी ध्यान रखना पड़ेगा। तो उस कंडीशन में आप एन एस वन सिक्सटी की तरफ जा सकते हो, आपको उससे बारह पंद्रह हज़ार रुपये सस्ती मिलेगी, आपको इसके अंदर माइलेज ज़्यादा देखने के लिए मिलेगी, आपको इसके अंदर जो मेंटेनेंस कॉस्ट है एन एस दो सौ के मुकाबले वो भी कम आने वाली है। तो ये सारी चीज़ें आपको एन एस वन सिक्सटी के अंदर मिलने वाली है। अगर आप एक फैमिलियर बाइक देख रहे हो जहाँ पे आपकी मम्मी वगैरह या पापा वगैरह हमेशा डेली सारी, या आप एक म्यूचुअल बाइक देख रहे हो जिसमें आपके घर के बड़े लोग भी इस गाड़ी को चला पाएँ और आप भी चला पाओ, आप भी इंजॉय कर पाओ, आपकी फैमिली भी इंजॉय कर पाए, उस कंडीशन में आप एन एस वन सिक्सटी की तरफ जाओ, ऐसा मेरा मानना है। एन एस दो सौ किन लोगों को लेनी चाहिए? देखो भाई, जो एक दो सौ सीसी की पावरफुल बाइक देख रहे हैं ना, या जो एम टी वगैरह के चक्कर में पड़े हुए हैं, या जो अदर किसी ब्रांड की गाड़ी के चक्कर में पड़े हुए हैं, तो आप एन एस दो सौ की तरफ जाओ, आपको वो सारी चीज़ें मिलेंगी जो अदर ब्रांड में मिलती है कम बजट में। One lakh eighty four thousand की है ये, ठीक है ना। साथ साथ आपको पावर बहुत अच्छी मिल जाती है इस गाड़ी के अंदर। चौबीस की बी एच पी है और अठारह का एन एम है, पर जब आप इसको चलाओगे ना तो कहीं ना कहीं ये आर एस से भी फार बेटर है, आर एस से भी फास्ट है। और जबकि दोनों के अंदर सेम इंजन है, आर एस दो सौ में और एन एस दो सौ में, पर ये एन एस दो सौ का जो चलाने का फील एंड थ्रिल है ना, वो थोड़ा आर एस दो सौ के मुकाबले ज़्यादा मिलता है आपको इसके अंदर। तो वो चीज़ आप लोग देख लेना। टॉप स्पीड के आप शौकीन हो, थोड़ा सा हार्ड एंड फास्ट चलाने वाले शौकीन हो कि आपको हाई स्पीड पे ही चलना पसंद है, आप हाईवेज पे ज़्यादा रहते हो, तो उस कंडीशन में भी आप इसकी तरफ जा सकते हो। क्योंकि इसकी जो माइलेज है ऑन रोड जो लोग निकालते हैं ना, हमारे भी कुछ फ्रेंड्स हैं, हमारे भी सौरभ भाई हैं, वो जो निकालते हैं वो इससे थर्टी फाइव थर्टी एट के बीच में निकाल पाते हैं। और इसकी बात करूँ एन एस वन सिक्सटी की, तो लोग इससे forty five plus fifty plus भी माइलेज निकाल रहे हैं। तो ये एक चीज़ मेरे को बहुत अच्छी लगी कि जो लोग माइलेज के लिए देख रहे हैं तो माइलेज दोनों गाड़ी की अच्छी है, पर इस गाड़ी के अंदर आपको थोड़ी सी माइलेज ज़्यादा देखने के लिए मिल जाती है। अब सिमिलैरिटीज़ बता देता हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा तो हैं, पर साथ साथ वो आप लोगों के काम के नहीं है। बता देता हूँ कैसे कैसे। टायर आपको ऑलमोस्ट दोनों गाड़ियों में सेम देखने के लिए मिलेंगे, 100 सेक्शन का आगे, 130 सेक्शन का पीछे, कंपनी वगैरह और परफॉर्मेंस वगैरह दोनों गाड़ियों में सेम रहेगा। बस मेरे को एक चीज़ का हमेशा दुख रहता है कि एन एस दो सौ के अंदर टायर थोड़ा सा चेंज होना चाहिए था। आज के टाइम पे थोड़े बड़े टायर आ जाते या रेडियल टायर आ जाता तो अच्छा रहता, क्योंकि ये जो छोटे छोटे टायर है ना, ये एन एस वन सिक्सटी के लिए तो ठीक है, पर एन एस दो सौ के लिए थोड़ा सा डिफिकल्टीज कर देते हैं पैदा हाई स्पीड पे या लीन वगैरह करते समय, तो वो चीज़ आप आफ्टर मार्केट भी करवा सकते हो। ब्रेकिंग की अगर मैं बात करूं, ब्रेकिंग दोनों गाड़ियों में एकदम एक्यूरेट सेम है। थ्री हंड्रेड एम एम की डिस्क ब्रेक फ्रंट में, थ्री हंड्रेड के फ्रंट ब्रेक, मतलब फ्रंट डिस्क, इसमें एन एस वन सिक्सटी में, दो सौ तीस एम एम की आपको यहाँ पे डिस्क ब्रेक रियर में मिलती है दोनों ही गाड़ियों में, एन एस दो सौ में भी और अपनी एन एस वन सिक्सटी में भी। और बात करूँ लुक्स वगैरह की, डिजाइन वगैरह की, टैंक वगैरह की, सीट हाइट की, कुछ सीट की कुशनिंग की, वेट वगैरह की और ग्राउंड क्लियरेंस की ऑलमोस्ट सब कुछ सेम है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। हैंडल वगैरह, मीटर वगैरह पे मैं इसलिए नहीं गया क्योंकि मीटर भी दोनों गाड़ियों में सेम है, मैं अपनी लास्ट वीडियो में बता चुका हूँ। बस एक एक्सटर्नल चीज़ बता देता हूँ आपको, देखो बी रोल में दिख रहा होगा कि इसके अंदर क्या होता है ना, इसके अंदर आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलती है, उसके अंदर भी ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलती है, इसके अंदर भी आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है, उसके अंदर भी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है। तो मीटर वगैरह ऑलमोस्ट सारी सब कुछ चीज़ें A to Z, handle, clutch वगैरह, ब्रेकिंग वगैरह सब सेम है। तो ये चीज़ें मुझे लगता है सब लोगों को आज के टाइम पे पता है कि अगर कोई गाड़ी लेने जा रहा है। ये कुछ चेंजेस है, बहुत ज़्यादा तो नहीं है। यूएसडी सस्पेंशन है, पीछे मोनोशॉक है। हाँ, थोड़े से एक चीज़ मेरे को कहने वाली है कि ये जो यूएसडी सस्पेंशन है ना, ये हार्ड भी और सॉफ्ट भी है। ये अपने रोड के अकॉर्डिंग ना ऑटोमेटिक सॉफ्ट भी हो जाते हैं और रोड के अकॉर्डिंग हाईवेज पे अगर चल रहे हो तो ऑटोमेटिक हार्ड हो जाते हैं। पर ये एन एस दो सौ में ना कई बार थोड़ा सा ऐसा लगता है कि इसके सस्पेंशन जो है ना, ये आगे फ्रंट वाले थोड़े से मोटे होते हैं ना तो मज़ा आ जाता। बाकी यूएसडी है थोड़ा अच्छा काम करते हैं, पर हाई स्पीड पे ना कई बार मतलब सौ में से एक दो बार ऐसा हो सकता है कि आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस ऐसा लगे कि गाड़ी झूल रही है। तो बाकी बस इतना कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। शोरूम के डिटेल्स मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दे दी हैं कि जिस किसी मेरे भाई को चाहिए, दोनों गाड़ियों में से कोई भी गाड़ी ग्रैब कर सकता है। दोनों गाड़ियाँ बहुत अच्छी हैं, बट डिफरेंस जो है वो आप लोगों को जान लेने थे, वो मैंने बता दिए। और मिलते हैं किसी नेक्स्ट व्लॉग में, टिल then bye bye.